हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे हम अपने नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, जहां पर एक साइड से शाउदी को यूहैंग ने पकड़ा होता है और दूसरी साइड से मुरान ने पकड़ा होता है। मुरान उसको जाने नहीं दे रहा होता, तो ये देखकर यूहैंग मुरान का एक साइड से हाथ छुड़वाने के बाद शाउदी को वहां से ले जाता है और पीछे से जब दोबारा से मुरान उसके पीछे जाने लगता है तो हाउ आकर उसको रोकने लगते है और कहने लगते हैं कि तुम्हें पता है ना कि तुम क्या हो और तुम्हें यह सब नहीं करना चाहिए, उसके पीछे नहीं जाना चाहिए, ये सब बातें बात की है, अभी यहाँ से तुम चलो क्योंकि तुम पब्लिक को क्या जवाब दोगे। और शादी दिखाई जाती है जो यूहैंग से अपना बाजू छुड़वा लेती है, ये कहकर कि मुझे दर्द हो रहा है। यूहैंग कहने लगता है कि तुम्हें पता था ना यहाँ पर मुरान तुम्हारे साथ डांस करने वाला है, इसलिए तुम यहाँ पर आई हो ना। शादी कहने लगती है क्या मतलब, मुझे तो पता भी नहीं था कि स्पेशल गेस्ट ये है, अगर मुझे पता होता तो मैं कभी भी पार्टिसिपेट ना करती, अब जब मैंने कर लिया था तो तुमने मुझे फाइव थाउजेंड भी ना मुझे लेने दिए। यूहैंग कहने लगता है कि तुमने उन पैसों का क्या करना था। शादी कहती है कि घर में रहने के लिए पैसे भी चाहिए होते हैं और मुझे अपने घर को रेनोवेट भी करना था और उन्हीं पैसों से मैंने एग्जीबिशन में अपना स्टॉल लगाकर अपनी छोटी छोटी एसेसरीज भी सेल करनी थी। यूहैंग कहने लगता है कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारे हैंड की बनी एसेसरीज बिकने वाली थी। शादी कहने लगती है कि क्यों, उसमें क्या मसला है, हम इंसान हम तुम्हारे जैसे नहीं है जिन्हें किसी चीज की जरूरत नहीं होती, वो भी मेरे जैसे इंसान है तो मतलब उन्हें भी इन चीजों की जरूरत होगी, पर तुम्हें क्या लगे। ये कहकर वहाँ से जाने लगती है, फिर से वापस मुड़कर आती है अपना मोबाइल लेने के लिए। यूहैंग जब उसको उसका मोबाइल देता है तो शादी भी उसका मोबाइल उसको दे देती है और यूहैंग उस मोबाइल लेने के बाद अपने मोबाइल को साफ करने लगता है। ये देखकर शादी भी अपने मोबाइल को उसके सामने अपनी बाजू से साफ करके जाती है। और फिर जब यूहैंग घर पर आ जाता है तो शादी भी उसके आने के बाद घर पर आ जाती है। यूहैंग एक जगह पे बैठकर उसको आते हुए देखता है और फिर शादी आने के बाद जब अपने रूम में चल जाती है तो टाइम गुजरता जाता है और जब काफी टाइम हो जाता है तो यूहैंग शादी के रूम में आता है। शादी से कहने लगती है कि तुम मेरे रूम में क्या करने आए हो, तुम्हें ये मसला हो रहा होगा ना कि मैं तुम्हारी इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रही हूँ, तो टेंशन नहीं लो, अभी थोड़े टाइम में काम खत्म करके मैं तुम्हारी इलेक्ट्रिसिटी को नहीं यूज करूंगी। यूहैंग कहने लगता है कि हाँ तुम तो मेरी इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रही हो। शादी कहती है कि हाँ बस कर लूंगी ना अपना काम खत्म और तुम डोर को बंद करके यहाँ से चले जाओ। यूहैंग उसकी ये बात सुनने के बाद अंदर आकर डोर को बंद कर देता है। शादी कहने लगती है कि मैंने तुम्हें कहा था कि जब तुम बाहर होगे तो डोर को वहाँ बाहर से बंद करना है, अंदर से नहीं। यूहैंग कहने लगते है कि अच्छा मैंने सोचा था तुम्हें आकर एक चीज दूं, पर अगर तुम्हें नहीं चाहिए तो ना लो, ये तो स्टॉल का सर्टिफिकेट है जो तुम्हें चाहिए था। शादी जब ये देखते है तो जल्दी से उससे आकर सर्टिफिकेट को पकड़ लेती है और कहने लगती कि मुझे तो चाहिए था और thanks तुमने मुझे ये सर्टिफिकेट ला कर दे दिया। और साथ में यूहैंग के गले लग जाती है। यूहैंग तो देखता रह जाता है। फिर शादी को रियलाइज होता है कि मैं तो यूहैंग के गले लगी हुई हूँ। ये देखकर वो जल्दी से पीछे हट जाती है और फिर कहती है कि thanks तुमने मुझे ये ला कर दिया। यूहैंग वहाँ से चुप करके चला जाता है और अपने रूम में जाने के बाद उसने उसको जिस तरह गले लगाया था अपने आप को उसी तरह हाथ डाल कर गले लगा रहा होता है। ये सब करते हुए उसको शादी देख लेते हो। शादी आकर कहने लगती है कि विजलो तुम क्या कर रहे हो।
यूहैंग जब शादी की आवाज सुनता है तो सोच में डल जाता है कि अब वो क्या करे। फिर कमर की तरफ हाथ लेकर जाने लगता है। ये देखकर शादी कहने लगती है कि अगर तुम्हें कमर के पीछे हाथ लगवाना है तो मैं लगा देती हूँ। यूहैंग उसको रोकने लगता है और फिर शादी जब जाने लगती है तो देखती है कि यूहैंग तो जो बुक पढ़ रहा है वो तो उसने उल्टी पकड़ी हुई है। ये देखकर वो कहती है कि तुम्हारी क्या बुक उल्टी है। यूहैंग ये सुनते साथ ही अपनी बुक को जल्दी से सीधा कर लेता है और ये देखकर शादी वहाँ से चली जाती है और रूम में आकर सोचती है कि मुझे लाइव स्ट्रीम करनी चाहिए। लाइव स्ट्रीम करने बैठ तो जाती है पर उसको कोई भी नहीं देख रहा होता। ये देखकर वो थोड़ी दुखी तो होती है पर फिर से अपनी चीजों को बताने लगती है और वहीं पर काम करते हुए सो जाती है। यूहैंग जब सुबह में आकर देखता है तो उसने हाथ में एक पिन पकड़ी होती है। उस पिन को पकड़ के कहने लगता है कि इसने पूरी रात जो पिन बनाई है वो सिर्फ एक ही पिन बनाई है, कितनी डम लड़की है। ये सोचकर वो वहाँ से जाने लगता है और फिर जाते जाते हुए उसके ऊपर कंबल देकर चला जाता है। शादी को कॉल आती है कि आपने अभी सुबह में स्टॉल लगाना है कि दोपहर में स्टॉल लगाना है। शादी जब उसकी ये बात सुनती है तो कहने लगती है कि सुबह में अभी मैं आ रही हूँ। और यूहैंग जो लियो यान को कॉल करके कहने लगता है कि तुमने अभी के अभी मेरे घर पर आना है। लियो यान कहने लगता है कि अभी क्यों मैंने आपके घर पर आना है, क्या वजह है। यूहैंग कहता है कि तुम्हें आने पर पता लग जाएगा। और जैसे ही शादी वहाँ से बाहर जा रही होती है तो आगे से लियो यान आकर उसका सूटकेस पकड़ लेता और कहने लगता है कि मैं आपको छोड़ आता हूँ। शादी उसे देखकर कहने लगती है कि मुझे लगता है कि मैंने पहले तुम्हें कहीं देखा हुआ है। वो बताने लगता है कि तुमने मुझे लंदन में देखा था। शादी कहती है कि अच्छा ये तुम हो। फिर दोनों जब बातें करते हुए जा रहे होते हैं साथ में योहांग का बता रही होती है कि वो बहुत ही सख्त दिल इंसान है, उसको बिल्कुल भी किसी पर भी तरस नहीं आता। पर इतने में पीछे से पता लगता है कि यूहैंग तो वहीं पर आया हुआ है और कहने लगता है कि तुम लोग मेरे बारे में बुराइयां कर रहे हो। ये सुनकर लियूयान कहने लगता है कि नहीं नहीं मैं आपके बारे में कुछ कैसे बोल सकता हूँ। और पीछे डिक्की में शादी का बैग रख देता है और शादी आकर यूहैंग से बात करने लगती है और कहने लगती है कि तुम आज इतने अच्छे कैसे हो गए। यूहैंग कहता है कि अच्छा मैं अच्छा हूँ, चलो फिर ठीक है मुझे डबल किराया दे देना। ये सुनकर तो शादी पीछे चली जाती है और कहने लगती है कि नहीं मेरा बैग उतारो, मैंने नहीं इसके साथ जाना, ये मुझसे डबल किराया मांग रहा है। लियो यान फिर भी उसको बिठा लेता है, कहने लगता है कि कोई बात नहीं, क्योंकि अभी तुम्हें कोई भी टैक्सी नहीं मिलनी, यही सबसे अच्छी टैक्सी है, अब चुप करके इसी में बैठना होगा। और मुरान दिखाया जाता है जो अपनी उल्टी हरकतों की वजह से अपने ही कजन के सामने बैठा होता है। उसका कजन उसको डांटने लगता है कि तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें पता भी है कि तुम कौन हो और तुम कितने पॉपुलर हो। काफी ज्यादा उसकी बातें सुनने के बाद मुरान जाकर कहने लगता है कि my dear cousin, आपको जो भी करना है आप कर सकते हैं, पर मुझ पर हुक्म ना चलाएं, मैंने जो करना था मैंने कर दिया है और मैं इस तरह की एग्जीबिशन में भी जरूर जाऊंगा और आप तो उस तरह के इंसान हैं, आपको जो जाओ फैमिली कहती है आप वो कर देते हैं। मुरान की इस बात के बाद उसके कजन को काफी ज्यादा उस पर गुस्सा आने लगता है और वो जाओ को मारने लगता है, पर दोनों लड़कियां उनको रोकने लगती हैं। और मुरान के पास खड़ी लड़की कहने लगती है कि आपको पता है ना कि वो अभी गुस्से में है तो आपको उन्हें कुछ भी नहीं बोलना चाहिए। उसकी ये बात सुनकर कहता है कि अच्छा चलो आज तो तुम वैसे भी फ्री हो ना, आ जाओ मेरे साथ, मैं तुम्हें डिनर करवाता हूँ। वो कहती है कि पर वो गुस्से में है। मुरान कहता है कि वो तो हमेशा ही गुस्से में होता है। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। पीछे पीछे वो लड़की भी मुरान के चली जाती है और शादी दिखाई जाती है जो एग्जीबिशन में पहुंच जाती है लियो यान और यू हैंग के साथ और वहाँ पर काफी ज्यादा सेल्स करने के बाद शादी घर आकर पैसों को काउंट कर रही होती है और जो पैसे बनते हैं उसमें से हाफ लियो यान को देने लगती है। कहने लगती है कि ये तुम्हारे पैसे। लियो यान कहता है कि नहीं, मुझे नहीं तुम्हारे पैसे चाहिए, आगे मेरा गला खराब हो गया, मुझे नहीं पता था इतना चीखना पड़ता है। फिर लियो यान पूछने लगता है कि क्या तुमने कल भी इन्हीं पिन्स को सेल करना है, क्या तुमने सोचा है और पिन्स बनाने का? शादी कहती है कि नो नो, एक बार मैं एक ही चीज सेल करूंगी, अब मैं शायद एसेसरीज में से कुछ और सेल करूं। फिर लियो यान कहता है कि चलो अब मुझे जूस पिलाओ। फिर दोनों जूस लेने के लिए चले जाते हैं। वहाँ पर जाकर शादी जो ग्लास निकालती है उसे देखकर लियो यान कहने लगता है कि तुम्हें ये ग्लास नहीं निकालने चाहिए क्योंकि इस ग्लास में कुछ भी पीने की परमिशन यू हैंग नहीं देता, यहाँ तक कि उसने मुझे भी इसमें पीने की परमिशन नहीं दी हुई। उसकी इन बातों को सुनकर शादी यू हैंग को आवाज देकर कहने लगती कि क्या मैं इसमें ड्रिंक कर सकती हूँ? लियो यान आगे से कह देता है कि हाँ कर सकती हो। ये बात सुनने के बाद तो लियो यान देखता ही रह जाता है कि इसने हाँ कैसे कर दी, लगता है इनके दरमियान कुछ ना कुछ तो चल रहा है। और फिर दोनों उसके सामने बैठकर जूस पीने लगते हैं। तभी शादी कहने लगती है कि जो ड्रेसेस मैंने बनाए हैं लियो यान क्या तुम वो देखना चाहोगे? लियो यान कहता है कि हाँ क्यों नहीं। और जैसे ही यू हैंग की तरफ देखता है तो यू हैंग की नजरों को देखकर कहने लगता है कि नहीं नहीं मेरा मतलब तुम मुझे रूम में ना लेकर जाओ, यहाँ पर लाकर दिखा सकती हो। शादी उसकी इस तरह की बात सुनने के बाद वहाँ से चली जाती है और फिर लियो यान आकर यू हैंग के पास बैठ जाता है। यू हैंग से कहने लगता है कि तुम मुझे बता सकते हो कि तुम दोनों के दरमियान क्या चल रहा है, या अगर कुछ नहीं भी चल रहा तो तुम मुझे बता दो कि क्या तुम उसको लाइक करते हो। यू हैंग कहने लगता है कि मुझे लगता है कि तुम्हारी अपॉइंटमेंट साइकेट्रिस्ट से लेनी चाहिए। ये उसकी बात सुनकर वो वहीं पर चुप हो जाता है और इतने में शादी अंदर से आउटफिट्स लेकर आ जाती है जो उसने बनाए हुए हैं और उसको लेकर घूमने लगती है। तभी यू हैंग देखता है कि वो ग्लास गिराने वाली है, उसके गिराने से पहले ही टेबल के आगे पाँव रख लेता है ताकि वो ग्लास नीचे गिर जाए। और यहीं पर हमारी एपिसोड भी खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।